Hello everyone, hope you all are fine. So TGT vacancy को लेके एक न्यू अपडेट है, आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। Haryana कर्मचारी चयन आयोग, मतलब Haryana जो एसएससी है, Haryana स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है, आगामी 30 जून तक TGT के पदों पर सूची जारी कर देगा भाई। मतलब जून में छुट्टियों के लास्ट में आपको पता चल जाएगा अच्छे तरीके से कि कौन बच्चा एलिजिबल है और कौन नहीं है। कुछ स्टूडेंट्स कह रहे हैं मैम कट ऑफ की वीडियो बना दो। देखो आप लोगों को शायद मेरा नेचर पता है, मुझे वही चीज़ें बनाना पसंद है जो ऑथेंटिक होती हैं, जिनके लिए मैं श्योर होती हूँ। अब देखो ये सिर्फ तुक्का मार के कट ऑफ की वीडियो मैंने बना दी, मैंने तुक्का मार दिया, इतना है इतना है इतना है, फिर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो जाता है, तो कुछ मतलब कोई सबका आ जाता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मोस्टली बहुत सारे बच्चों का आ जाएगा, ठीक है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सिक्सटी के अराउंड जो भी हैं सब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आराम से जाएंगे। तो मतलब मुझे लगता नहीं कट ऑफ की वीडियो बनाने का कोई ज़्यादा बेनिफिट होता है, ठीक है, कोई फ़ायदा नहीं है। मतलब कोई सोच ले मेरा हो गया मेरा नहीं हुआ, आ ही जाएगा थोड़े से दिन में, ठीक है, इसलिए मैंने नहीं बनाई थी। अब यहाँ पर देखो, एक तो फाइन आर्ट वालों को एडवांस कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत बहुत मुबारक। मैं हमेशा HTET के स्टूडेंट्स को यही बोलती थी बैच में कि जो फाइन आर्ट के हैं आप ये सोच लो कि आपका HTET पास होना ही नौकरी है। सेम ऐसा ही हुआ भाई, फाइन आर्ट के पद थे सत्रह सौ, लेकिन उम्मीदवार हैं पाँच सौ सत्ताईस। समझ रहे हो ना आप इस बात का मतलब। तो जिन्होंने भी पेपर दिया है सारे ही सिलेक्ट हैं, तो फाइन आर्ट के तो सारे पार्टी के लिए हो जाओ रेडी शेडी, सबकी नौकरी लग जाएगी। अब बाकी पढ़ लेते हैं यहाँ पर। बाकी आपको पता जो सोशियो इकोनॉमिक कल्चर का जिन्होंने गलत दावा किया उनको चार दिन गवर्नमेंट ने दिए हैं, अपना दावा वापस ले सकते हो भाई, चौबीस मई से सत्ताईस मई, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रख लो। जिसने भी मतलब जानबूझ के गलत सोशियो इकोनॉमिकल मतलब जो भी है जो वो मतलब गलत इन्फॉर्मेशन भर दी थी, तो आपको यहाँ पर टाइम दे दिया गया है चौबीस मई से सत्ताईस मई, मई तक आप अपना जो भी है चेंज वेंज कर सकते हो। यहाँ पर जिस भी तरीके से आपने यदि गलत कोई जानकारी अपलोड की है तो आप प्लीज़ इसको ठीक कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर बात चल रहा है कि खास बात यह है जो आपको समझनी है, दो तीन खास पॉइंट है इस वीडियो में, पूरी देखना इंपॉर्टेंट है। कुल पदों का दुगना उम्मीदवारों की कट ऑफ से पांच अंक नीचे तक के उम्मीदवारों का दस्तावेज होगा। इसका क्या मतलब है, मान लो आपकी कट ऑफ, आपका सौ का पेपर है, ठीक है, मान लो आपकी कट ऑफ जाती है फिफ्टी फाइव, सिंपल सा एग्जाम्पल ले लेते हैं, आपकी कट ऑफ जाती है फिफ्टी फाइव पे, ठीक है। तो चेयरमैन सर क्या बोल रहे हैं भाई कि फिफ्टी फाइव पे आपकी कट ऑफ गई ना, तो हम फिफ्टी वालों को बुला लेंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे। मतलब कट ऑफ गई, मान लो आपके पोस्ट के अकॉर्डिंग आपकी कट ऑफ गई है फिफ्टी फाइव, लेकिन यहाँ पर जिनके फिफ्टी नंबर होंगे उनको भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुला दिया जाएगा। इसका रीज़न क्या है, ताकि बार बार जद्दोजहद ना करनी पड़ी, हर स्टूडेंट को मौका मिल जाए। मान लो इन फिफ्टी फाइव वाले में बहुत सारे फेक बच्चे निकले, मतलब बहुत सारे ने गलत डॉक्यूमेंट दिया हो, किसी का HTET ना हो, किसी का इंग्लिश की बजाय एस एस टी वाला HTET हो, तो बहुत सारे बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बाहर निकल जाते हैं। किसी का डोमिसाइल ना हो, किसी का कोई हो, आ, मतलब डी एम सी पूरी ना हो, तो काफ़ी बच्चे यहाँ बाहर निकल जाते हैं। तो ये पांच कम वाले कहीं ना कहीं फिर इनमें मिल जाएंगे, वो वेटिंग वाला पंगा मतलब कम हो जाएगा। कुल मिला के बात यहाँ पर ये है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कट ऑफ में बुलाया जाएगा। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है वो सुन लीजिए। देखो इसी के अंदर एक बात है इंपॉर्टेंट, यहाँ पर देखिए आप काफ़ी स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन्होंने मेवात कैडर और Haryana कैडर दोनों के लिए पोस्ट फिल किया होगा। तो आप जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे जाएंगे तो ध्यान से ध्यान रखना इस बात को, वो आपसे पूछेंगे। मान लो आपने जिसकी रेस्ट ऑफ Haryana और मेवात थी उनकी तो कोई इशू ही नहीं है। अब कुछ सब्जेक्ट ऐसे थे जैसे साइंस है, उसमें मेवात कैडर की पोस्ट थी, रेस्ट ऑफ Haryana की भी पोस्ट थी, तो आपसे पूछा जाएगा, क्योंकि एक कैंडिडेट दो जगह तो नौकरी कर नहीं सकता, तो आपसे ये पूछा जाएगा भाई रेस्ट ऑफ Haryana में जॉब करेगा या मेवात कैडर में जॉब करेगा। तो बेसिकली सीधी बात है, मेवात वाले लोग जो स्टूडेंट्स हैं वो कह देंगे हम तो मेवात में ही नौकरी करेंगे, और जो बाकी हैं वो रेस्ट ऑफ Haryana कह देंगे। तो यहाँ पर आपको देखो ये दिया हुआ है कि उम्मीदवारों से मेवात कैडर या शेष Haryana कैडर का ऑप्शन पूछा जाएगा, क्योंकि कुछ उम्मीदवारों ने दोनों कैडर के लिए आवेदन किया है। कैडर के अनुसार ही मेरिट निकाल दी जाएगी। मान लो आपने बोल दिया कि सर मैंने मेवात में जाना, आपने बोल दिया सर मैंने रेस्ट ऑफ Haryana में जाना है। यहाँ ये सारी चीज़ें ना आपके और वैसे तो बहुत बढ़िया हो रही हैं। पिछली बार क्या था, मेवात कैडर की अलग बनी, Haryana की अलग बनी, यहाँ भी वही बच्चे, यहाँ भी वही बच्चे, यहाँ भी वही सिलेक्ट, यहाँ भी वही सिलेक्ट, फिर यहाँ ज्वाइन कर लिया, यहाँ से काटा मार दिया, तो ये गलत हो रहा था। अब की बार क्या है, आप उसने बोल दिया मैंने मेवात कैडर में जाना, आपने बोल दिया मैंने रेस्ट ऑफ Haryana में जाना, तो आपकी मेरिट अलग बन गई, इनकी मेरिट अलग बन गई, कोई किसी में क्लैश नहीं होएगा। तो ये बहुत बढ़िया चीज़ है, ठीक है। तो इस तरीके से है भाई, तो फटाफट आपका सारा सब कुछ हो जाएगा। और my best wish is always with you. बहुत सारे स्टूडेंट नौकरी लगने वाले हैं, इतना तो कंफर्म है, ठीक है। और कुछ बच्चे कट ऑफ की बात कर रहे हैं, तो सब सब्जेक्ट की कट ऑफ आपको मैंने वैसे कम्युनिटी के अंदर डाल के पता ही कर दी थी। इंग्लिश वाले आराम से साठ के अराउंड वाले चले जाएंगे, पचपन से लेके पचपन पैंसठ तक ही सब बच्चों का एवरेज आ रहा है, तो आराम से पचपन से पैंसठ तक वाले बच्चे चले जाएंगे document verification. So need not to worry, hope for the best, good luck, bye bye, take care, thank you so much.